क्लास एट में एंजियाटी सीबियसी के बुक से एकसरसाइज 6.3 चल रहा था तीन कोस्चन हो गए फोर्थ कोस्चन है find the square root of the following number by the prime factorization method prime factorization method से हमको यह जितने number है in case square root का value निकालने का है ध्यान रिखिये इसमें दिया हुआ है prime factorization method तो सबसे पहला point है कि prime numbers क्या होते हैं ये बात आपको ध्यान होना चाहिए prime numbers क्या होते हैं ऐसे सभी number जो की खुद के number से और 1 से divide हो वो सारे number होते है prime numbers जैसे 2 है तो 2 1 से divide होगा और 2 2 से divide होगा कोई भी number जो 1 से divide हो 2 जो है 1 से divide हो जाएगा और खुद के number से divide हो 1 2 जा 2 2 1 जा 2 ठीक है 3 क्या है 3 भी 1 से divide होगा और 3 से divide होगा ठीक है खुद के numbers divide होगा और 1 से 7 भी ऐसे ही है 1 से और 7 से डिवाइड होगा 11 भी 1 और 11 से डिवाइड होगा किसी और से डिवाइड नहीं होगा अभी यदि हम 6 के लिए ले तो 6 का क्या होगा 6 1 से भी डिवाइड होगा 6 2 से डिवाइड हो जाता है 2 3 जा 6 होता है तो यहां पर वन से और खुद के नंबर के अलावे भी दो नंबर से डिवाइड हो जाता है इसलिए प्राइम नंबर नहीं है तो प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड में इस बात का ध्यान रखना है कि हमको सिर्फ प्राइम नंबर से ही डिवाइड करने का है ऐसे दूसरे किसी नंबर से डिवाइड नहीं करने का है ठीक है और प्राइम नंबर में वन कभी नहीं आता है इस बात को ध्यान रखेगा इसलिए वन चोड़ के मैंने दिखा है प्राइम नंबर आपको समझ में आ गया अब सकेंड पॉइंट है डिवीजिबिलिटी रूल क् चाहिए भाई 2 से डिवाइड होने का रूल क्या है एंड में 2, 4, 6, 8 यानि इवें नंबर हो 0 ऐसा हो तो वो 2 से डिवाइड हो जाता है ठीक है 3 से डिवाइड का रूल क्या है कि 3ों का प्लस यदि 3 से डिवाइड हो जैसे यह यह तीन वैल्यू है 729 तीनों को प्लस क्या है तभी prime factorization आप निकाल सकते हैं तो fourth question का fourth का पहला question क्या है 7.29 अब prime factorization method से आप इसको निकालिए सबसे पहले आप 3 से divide कीजिए तो 3, 2, 6 होगा और remainder 1 बचेगा 1 और 2 कितना होगया 12 होगया 3 से 12 निकालेगा 3, 4, 12 होता है तो मैंने ये 4 लिखा 3, 4, 12 होगया एक खतम होगया 9 बचा 3, 3, 9 अगला क्या है 3 से 2 तो नहीं कटेगा 24 होगा 3, 8, 24 और 3, 1, 3 बाद में 3 से 3, 2, 6 बचा 6 के बाद यहां 2 बचा तो 2 और 1, 21 3, 7, 21 ये सब आप खटा लिजेगा ठीक है मन से करने का है 3, 9 जा 27 फिर 3, 3 जा 9 उसे 3 बन जा 7, 29 से क्या होगया 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3 ठीक है तो कितने पेर बने 3 पेर बने वो भी 3 के ही therefore root of 7, 29 ठीक है क्या लिखेंगे root of ये root का sign है root of 7, 29 is equal to ये पेर में से 1 निकालेंगे ये पेर में से 1 निकालेंगे और ये पेर में से 1 निकालेंगे 3, 3, 3 इसमें से 3 निकलेगा इसमें से 3 निकलेगा क्योंकि root हो गया तो एक-एक खतम हो जाएगा ठीक है तो 3 into 3 into 3 3, 3, 3, 9 9, 3, 2, 27 आगे है समझ में कि किस तरह से prime factorization से